आज मैंने बनाई है Gujarati lunch thali, जो देखने में बहुत ही सिंपल है, बनाने में भी बहुत ही सिंपल है, लेकिन खाने में खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएंगे कड़ी भात, छुट्टी दाल और रोटली। तो सबसे पहले हमें चाहिए दाल। तो यहाँ पे दाल को मैंने तीन से चार घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दिया था। तो यहाँ पे मैंने तुअर दाल ली है, डेढ़ कप तुअर दाल है ये, और इसे मैंने तीन से चार घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दिया था। तो सुबह उठते ही पहले मैंने यही काम किया है। तो ये देखिए दाल अच्छे से भीग गई है। इस तरह इजीली टूट जाए तो समझ लेना है दाल भीग गई है। चलिए अब इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लेते हैं जब तक कि पानी क्लीन ना आने लगे। तो ये देखिए दाल को मैंने अच्छे से धो लिया है। चलिए अब दाल को रख देते हैं थोड़ी देर के लिए साइड में। तब तक हम बना लेते हैं चावल। तो चावल बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पतीली निकाल ली है और उसमें मैं डाल दूँगी दो कप भर के चावल। तो हम चार लोगों के लिए ये दो कप चावल इनफ है। चावल को भी अच्छे से धो लेंगे और उसके अंदर इनफ पानी ऐड करके उसे भी हम पकने के लिए छोड़ देंगे। हमारे घर में ये lunch thali बार बार बनती है क्योंकि मेरे बच्चों को ये जो कढ़ी मैं आज बनाने वाली हूँ वो कढ़ी बहुत ही पसंद है, तो इसीलिए मैं इसे बार बार बनाती रहती हूँ। चलिए चावल को भी मैंने चढ़ा दिया है और अब गूंथ लेते हैं रोटी के लिए आटा। आटे को हम 10 से 15 मिनट पहले से ही गूंथ लेंगे तो रोटियां हमारी बहुत ही बढ़िया बनेंगी, बहुत ही सॉफ्ट बनेगी क्योंकि आटे को अच्छे से रेस्ट मिल जाएगा। मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे पूछा था कि आप रोटी के लिए आटा कैसे गूंथते हो क्योंकि आपकी रोटियां बहुत ही सॉफ्ट होती है, इसीलिए मैंने ये आटे गूंथने वाली प्रोसेस को पूरा बताया है। तो यहाँ पे मैंने आटा ले लिया है, थोड़ा सा नमक ऐड किया है और डाल दिया है पानी। तो इसके अंदर मैं ऑयल, घी कुछ भी ऐड नहीं करती हूँ, बस ऐसे ही आटा गूंथ लेती हूँ। लेकिन मैं आटा गूंथने के बाद आटे को तीन से चार मिनट इस तरह अच्छे से मसल लेती हूँ। आटे को इस तरह मसलने से रोटियाँ हमारी बहुत ही सॉफ्ट बनती है। चलिए आटा हमारा रेडी है, उसे ढक कर मैंने रख दिया है रेस्ट करने के लिए। और अब मैं लेकर आ गई हूँ करी पत्ते। तो आज जो मैं कढ़ी बनाने वाली हूँ उसके अंदर ये करी पत्तों का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो अगर आप ये मेरी रेसिपी ट्राई कर रहे हो तो आप भी करी पत्ते ज़रूर ऐड करें। चलिए करी पत्तों को धो लिया है, उसे ड्राई करने के लिए मैंने रख लिया है। और अब मैंने ले ली है एक कढ़ाई, उसमें ऐड कर देंगे तेल। तो यहाँ पे तेल मैंने चार से पाँच चम्मच लिया है क्योंकि ये जो दाल हम बना रहे हैं उसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगता है। तेल गर्म होते ही उसमें डाल देंगे एक चम्मच भर के राई, एक चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा और राई फूट जाए उसके बाद डाल देंगे आधा चम्मच हींग, करी पत्ते डाल देंगे तीन से चार, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। और तुरंत ही हम दाल को ऐड कर देंगे ताकि जो मसाले हैं वो जल ना जाए। और अब दाल और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और ऊपर से ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा मतलब कि चार से पाँच चम्मच जितना, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे। और इसे ढक कर एकदम लो फ्लेम पे हम पाँच से सात मिनट पका लेंगे। चलिए दाल हमारी पक रही है, तब तक यहाँ पे कढ़ी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बर्तन के अंदर मैंने पाँच चम्मच जितना मीडियम खट्टा दही ले लिया है और चार कटोरी मैंने पानी ऐड कर दिया है। बेसन यहाँ पे मैंने लिया है ढाई चम्मच। अगर आपको थोड़ी सी गाढ़ी कढ़ी पसंद है तो आप थोड़ा सा बेसन ज़्यादा ऐड कर सकते हो।
चलिए अब यहाँ पे हमें चाहिए लहसुन। तो यहाँ पे लहसुन मैंने चार से पाँच कली ले लिया है, उसके अंदर डाल दी है तीन मिर्च, ये तीखी वाली मिर्च है, और एक छोटा टुकड़ा मैंने अदरक का डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल के मैंने इसे कूट लिया है। तो इसकी हम एकदम महीन पेस्ट बना लेंगे और इस पेस्ट को ऐड कर देंगे कढ़ी वाले मिक्सचर में। तो इस खलबट्टे में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और ये जो मिक्सचर हमने रेडी किया है, मतलब कि पेस्ट हमने बनाई है, उसे डाल देंगे कढ़ी वाले मिक्सचर में। और अब इसके अंदर मैंने ब्लेंडर चला लिया है ताकि जो बेसन है उसके लम्स ना रहे और बेसन अच्छे से घुल जाए। चलिए यहाँ पे दाल को चेक कर लेते हैं। तो पाँच से सात मिनट हो चुके हैं, बीच में मैंने एक दो बार इसे चला लिया था। अगर आपको लगे कि दाल अभी थोड़ी सी कच्ची है तो थोड़ा सा पानी ऐड करके आप इसे ढककर पका सकते हो। दाल को हमें बहुत ज़्यादा भी नहीं पकाना है, थोड़ी सी ड्राई रहे उसी तरह हम उसे पका लेंगे, वरना दाल थोड़ी सी चिपचिपी हो जाएगी। चलिए अब कढ़ी की तैयारी करते हैं। तो एक बर्तन के अंदर मैंने दो से तीन चम्मच घी ले लिया है, खड़े मसाले ले लिए हैं, एक तेज पत्ता, एक लाल सूखी मिर्च, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और दो लौंग। यहाँ पर घी भी अच्छे से गर्म हो गया है तो घी में डाल देंगे आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच मैंने हींग डाली है, थोड़े से करी पत्ते और ये खड़े मसाले जो हमने निकाले थे वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब तुरंत ही डाल देंगे जो कड़ी वाला गोल हमने रेडी किया था वो, और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसके अंदर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक थोड़ा संभाल कर डालेंगे क्योंकि जो अदरक मिर्च लहसुन की पेस्ट थी उसमें भी हमने नमक ऐड किया है, तो थोड़ा सा संभाल कर डालेंगे। चलिए अब यहाँ पे मैंने ले लिया है हायड़ा। तो इसे गुजरात में हायड़ा बोलते हैं, ये होली पर मिलता है। मेरे घर पे पता नहीं कब से पड़ा था, मैं भूल ही गई थी इसको। तो इसको मैंने कढ़ी के अंदर ऐड किया है क्योंकि ये कढ़ी थोड़ी सी मीठी बनती है और ये जो हायड़ा है उससे ये कढ़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। आप इसमें पताशे भी डाल सकते हो, उससे भी ये कढ़ी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आपके पास दोनों में से कुछ भी नहीं है तो आप इसके अंदर चीनी भी ऐड कर सकते हो। तो चलिए खट्टी मीठी कढ़ी हमारी एकदम रेडी है। इसे हमें एक उबाल आने तक ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। अगर ज़्यादा पकाएंगे तो इसका टेक्सचर थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा, तो एक उबाल आने तक ही इसे हम पकाएंगे। चलिए अब हम बना लेते हैं रोटियाँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरी रोटियाँ कितनी फुली फुली बन रही हैं क्योंकि आटे को मैंने अच्छे से गूंथ लिया था। अगर आप आटे को अच्छे से गूंथोगे तो रोटियाँ ऑटोमेटिकली एकदम सॉफ्ट और फुली फुली बनेगी। तो इसमें कुछ टिप्स वगैरह कुछ नहीं है, आटे को अच्छे से गूंथना है और उसे 10 से 15 मिनट हमें रेस्ट दे देना है। ऐसा करने से रोटियां परफेक्ट बनती है। तो अगर आपको भी एकदम परफेक्ट सॉफ्ट रोटी चाहिए तो आटा गूंथने में थोड़ी सी मेहनत कर लीजिए, रोटियां ऑटोमेटिकली बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो चलिए यहाँ पे सारी रोटियां मैंने बना ली है। तो हमारी कढ़ी, भात, छुट्टी दाल एंड रोटली एकदम रेडी है। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। आज की ये lunch thali बनाने में मुझे मुश्किल से 20 से 25 मिनट लगे हैं। ये फटाफट से बन जाती है, बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही टेस्टी है। और इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स है वो भी सबके घर में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो अगर आपको भी गुजराती थाली पसंद है तो आप ये वाली थाली ज़रूर ट्राई कर सकते हो।
तो ये लीजिए, थाली मैंने सर्व कर ली है। तो आपको आज की ये गुजराती थाली कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना और हो सके तो एक लाइक भी ज़रूर कर देना। चलिए जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।